नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारे आज के चैप्टर का टाइटल है Hack driver. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, इस चैप्टर की स्टार्टिंग होती है नरेटर से, जिसने अभी अभी अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट करके एक लॉ फर्म में जूनियर क्लर्क की जॉब करनी शुरू करी है। उसका काम कोर्ट के ऑर्डर्स को उन लोगों तक पहुंचाना होता है जिनका या तो कोर्ट में केस चल रहा होता है या जिन्हें कोर्ट ने गवाह के बेसिस पर बुलाया है। कई जगह जहां नरेटर जाता था वहां उसे बड़े अजीब अजीब लोगों को सम्मन देना होता था। कई बार तो उसे पीट भी दिया जाता था। एक दिन उसे न्यू मिलन नामक एक जगह पर जाना था जो कि शहर से 40 मील की दूरी पर थी। वहाँ उसे Oliver Lutkins नाम के एक शख्स को कोर्ट का सम्मन देना था। उसकी किसी केस में विटनेस के तौर पर ज़रूरत थी और उसे बुलाने के लिए कई लेटर्स भी भेजे गए थे, लेकिन उसने सब लेटर्स को इग्नोर कर दिया था। जब नरेटर न्यू मिलियन पहुंचा तो उसकी सारी एक्सपेक्टेशंस पर पानी फिर गया। उसने सोचा था कि village काफ़ी साफ़ सुथरा होगा, लेकिन village काफ़ी गंदा था। उसकी सड़कें मिट्टी से ढकी हुई थी, दुकानें भी अजीब सी लग रही थी। तब उसने स्टेशन पर एक डिलीवरी मैन को देखा। वो उसे बहुत खुश दिखाई दिया। उसे देखकर नरेटर ने उससे बातचीत करने की सोची। नरेटर ने बोला कि वो यहाँ एक Oliver Lutkins नाम के आदमी को ढूंढ रहा था। उस आदमी ने बोला कि Oliver Lutkins को उसने एक घंटा पहले ही देखा था। उसने नरेटर को ये भी बताया कि Oliver Lutkins को ढूंढना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि वो हमेशा कहीं ना कहीं किसी ना किसी चीज़ के पीछे रहता है। फिर उसने नरेटर को बताया कि वो अभी अभी फ्रिट्स की शॉप पर मिलेगा, जहां वो पोकर खेल रहा होगा। उसने नरेटर से पूछा कि क्या तुम्हें Lutkins को जल्दी ढूंढना है? नरेटर ने बोला कि Lutkins को अर्जेंटली ढूंढना है ताकि उसे आफ्टरनून की ट्रेन से वापस सिटी ले जाया जा सके। इस पर उस Hack driver ने बोला कि उसके पास घोड़ा गाड़ी है जिसमें वो Lutkins को ढूंढने में उसकी मदद करेगा। दोस्तों, हैक इसी गाड़ी को बोलते हैं। उसने नरेटर को ये भी बताया कि Lutkins अपने फ्री टाइम में कहाँ कहाँ जा सकता है। नरेटर उस Hack driver के केयरिंग एंड फ्रेंडली बिहेवियर से बहुत इंप्रेस हुआ। नरेटर जानता था कि Hack driver पैसा भी कमाना चाहता था, लेकिन क्योंकि वो नरेटर को अच्छा लगा इसीलिए नरेटर ने उसका ऑफर एक्सेप्ट कर लिया। दो डॉलर एक घंटे के हिसाब से Hack driver और नरेटर के बीच डील फाइनल हो गई। बाद में Hack driver अपनी घोड़ा गाड़ी ले आया और नरेटर को बैठने के लिए कहा। अब नरेटर विलेजर्स के काइंडनेस और हेल्पफुल नेचर के बारे में सोचने लगा कि विलेजर्स कितने हेल्पफुल होते हैं, और इस Hack driver ने उसकी प्रॉब्लम अपने ऊपर ले ली। अब Hack driver और नरेटर के बीच बातचीत शुरू हुई। उसने नरेटर से पूछा कि क्या वो Lutkins से अपना पैसा वापस लेने आया है। उसने नरेटर को ये भी बताया कि Lutkins कभी भी उधार के पैसे वापस नहीं करता।
उसने बताया कि उसने भी Lutkins से पैसे लेने हैं जो उसने Lutkins से पोकर गेम में जीते थे। उसे Lutkins के नेचर के बारे में पता था, लेकिन वो फिर भी बेवकूफ़ बन गया। बाद में उसने नरेटर को सजेस्ट किया कि वो Lutkins के सामने पहले ना जाए, क्योंकि उसके फैंसी क्लोथ्स को Lutkins पहचान लेगा और उसे डाउट होगा और वो भाग जाएगा। तो उसने बोला कि फ्रिट्ज शॉप पर वो उसके पीछे ही रहे। नरेटर ये साफ देख रहा था कि hack driver उसके लिए Lutkins को ढूंढने में बहुत मेहनत कर रहा था। नरेटर ने hack driver को सब बताया कि Lutkins के केस में विटनेस के तौर पर बहुत ज़रूरत थी। रास्ते में चलते चलते hack driver ने अपना इंट्रोडक्शन दिया। उसने बोला कि उसका नाम Bill मैग्नसन था और उसका मेन काम हैक कार्ट चलाना ही है। Hack driver ने बताया कि Oliver Lutkins बहुत बड़ा धोखेबाज है और वो लोगों को ठगने में माहिर है। Hack driver नरेटर को फ्रिट्स की दुकान पर ले गया और Oliver Lutkins के बारे में पूछताछ करने लगा। फ्रिट्स जिसकी दुकान थी उसने बताया कि वो कुछ घंटे पहले ही आया था, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले ही वो गस्टफ की दुकान पर शेव कराने चला गया है। हेयर ड्रेसर Oliver Lutkins के बारे में पूछने से अचानक गुस्से में आ गया, क्योंकि Lutkins ने उसके थर्टी फाइव डॉलर्स नहीं चुकाए थे। लेकिन वहीं खड़े एक कस्टमर ने बताया कि Lutkins को उसने होटल की तरफ सड़क पर जाते हुए देखा है। वहां से निकलकर Bill ने नरेटर को बताया कि Lutkins के पैसे ना चुकाने की वजह से वो गस्टफ की दुकान पर नहीं आया होगा और वो ग्रे की बार्बर शॉप पर गया होगा। जैसे ही वो वहां पहुंचे तो उन्हें पता लगा कि Lutkins अभी पाँच मिनट पहले ही निकल चुका है। फिर उन्होंने पूल रूम या बैटिंग शॉप पर जाने के लिए डिसाइड किया, क्योंकि किसी ने बताया था कि वो कुछ सिगरेट्स खरीद के वहां से चला गया था। उनके Lutkins को ढूंढने के सारे अटेम्प्ट्स फेल होते जा रहे थे और अब एक भी बच चुका था और नरेटर को भूख भी लगी थी। नरेटर ने Bill से लंच करने के लिए पूछा। इस पर Bill ने नरेटर को बोला कि यहाँ पे चार रेस्टोरेंट्स हैं, लेकिन उनका खाना अच्छा नहीं है, वो एक काम कर सकते हैं। Bill ने बोला, मेरी वाइफ अच्छा खाना बनाती है, वो हाफ डॉलर में खाना पैक करके दे देगी, जो कि रेस्टोरेंट के खाने से सस्ता और अच्छा दोनों होगा। Bill ने यह भी सजेस्ट किया कि उन दोनों को वेड्स हिल पर चलना चाहिए और वहाँ लंच करना चाहिए, वहाँ से नज़ारा भी अच्छा दिखता है। नरेटर आगे कहता है कि Bill उसकी मदद इसलिए नहीं कर रहा था कि वो हेल्पिंग नेचर का था, बल्कि वो नरेटर से पैसे कमाना चाहता था। नरेटर के साथ बिताए गए टाइम के उसे पैसे भी मिल रहे थे और इवन नरेटर के लंच टाइम के पैसे भी वो कमा रहा था। खैर, नरेटर को लगा कि उसकी लॉ फर्म इन सारे खर्चों को उठा लेगी और फिर भी वो Bill जैसे केयरफुल आदमी की कंपनी से बहुत खुश था। जब वो ऊपर हिल की टॉप पर बैठे थे तो वहाँ से बहुत सुंदर नज़ारा दिख रहा था। नरेटर के लिए तो वो बहुत ब्यूटीफुल व्यू था।
Bill ने उसके village न्यू बिलियन के बारे में नरेटर को सब बताया। उसने बताया कि कैसे उनके गांव में मिनिस्टर की वाइफ चर्च में बहुत ज़ोर से गाना गाती है जब वो अपना कर्जा चुकाने में सक्षम नहीं होती है, और उसके वहाँ के कॉलेज के लड़के लॉन्ग और फैंसी टाइप की ड्रेस वगैरह पहनते हैं। खैर, नरेटर को Bill की बातों से ये समझ में आ गया कि उसे village और उसमें रहने वाले लोगों के बारे में अच्छी खासी नॉलेज है और उसकी इसी नॉलेज की वजह से नरेटर को भी उस जगह से प्यार हो गया। Bill ने बताया कि उसने कई तरह की जॉब्स भी की हैं। अलग अलग जगह काम करने और एक्सप्लोर करने की वजह से उसका नेचर चीयरफुल और सिंप्लिसिटी वाला हो गया। वो बार बार नरेटर को यही विश्वास दिला रहा था कि वो दोनों मिलकर Lutkins को ढूंढ ही लेंगे। एट लास्ट Bill ने Lutkins के एक दोस्त को पकड़ा और उससे Lutkins के बारे में इंफॉर्मेशन निकलवाई। उसके दोस्त ने बताया कि वो अपनी माँ के घर भाग गया है। Bill ने बोला कि शायद Lutkins को पता चल चुका है कि उसे ढूंढा जा रहा है, इसीलिए वो छुपने के लिए अपनी माँ के यहाँ भाग गया है। Bill ने नरेटर से बोला कि वो Lutkins की मदर से उसे बात करने दे, क्योंकि वो Lutkins की मदर के मुंह से सच नहीं निकलवा पाएगा। Bill और नरेटर जैसे ही Lutkins की मदर के यहाँ पहुँचे तो Bill ने उसकी मदर से स्ट्रिक्टली बोला कि Oliver Lutkins को कोर्ट में एज अ विटनेस बुलाया गया है। उसने Lutkins की मदर को बताया कि इस आदमी को कोर्ट ने अपॉइंट किया है और इसके पास Lutkins को पकड़ने का लीगल राइट भी है। पीछे से नरेटर ये देखकर खुश हो रहा था कि उसकी इंपॉर्टेंस अब बढ़ रही थी और वो लेडी भी इम्प्रेस हो गई थी। Lutkins की मदर किचन में गई और दोनों ने उसको फॉलो किया। अचानक से वो दोनों हैरान हो गए क्योंकि Lutkins की मदर अंदर से गरम गरम प्रेस ले आई और उन दोनों को डराने लगी कि वो उन दोनों को जला देगी। वो बेचारे डर के मारे वहाँ से भाग गए। उस लेडी के इस भयानक रिएक्शन की वजह से Bill ने नरेटर के कान में वहाँ से निकलने के लिए बोला। जैसे तैसे फिर भी वो पूरे घर में ढूंढने के बावजूद Lutkins को नहीं ढूंढ पाए, क्योंकि अब नरेटर भी लेट हो रहा था और उसे ट्रेन भी पकड़नी थी। इसीलिए Bill फाइनली नरेटर को स्टेशन तक ले गया। वापसी में जाते हुए नरेटर Lutkins को ना ढूंढ पाने के लिए दुखी नहीं था, बल्कि वो इस बात से खुश था क्योंकि उसे Bill और उसके गांव के लोगों के साथ अटैचमेंट हो गई थी। यहाँ के बिताए हुए कुछ घंटों के एक्सपीरियंस से वो न्यू मिलियन में ही रहना चाहता था। Lutkins के ना मिलने की वजह से उसके ऑफिस वाले और ज़्यादा अपसेट हो गए और अगले दिन कोर्ट में Lutkins की पेशी होनी थी और उसकी ज़रूरत भी थी। उस दिन नरेटर को लगा कि उसका करियर अब शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उसका बॉस बहुत गुस्से में आ गया था और उसने दोबारा नरेटर को भेजा कि वो Lutkins को कैसे भी करके पकड़ कर लाए। लेकिन इस बार नरेटर के साथ एक आदमी भी भेजा गया जो कि Lutkins के साथ पहले काम कर चुका था और वो Lutkins को पहचान सकता था।
जैसे ही ट्रेन न्यू मिलियन पहुंची, नरेटर और उसका पार्टनर स्टेशन पर पहुंचे और उन्होंने बिल को प्लेटफॉर्म पर देखा। लेकिन सामने दिख रहे सीन ने नरेटर के होश उड़ा दिए, क्योंकि बिल और Lutkins की मदर साथ खड़े हुए हंस रहे थे। ये Lutkins की वही मदर थी जिसने नरेटर और बिल के साथ रूड बिहेवियर किया था। नरेटर ने अपने पार्टनर को बताया कि ये बिल है और ये बहुत अच्छा आदमी है, इसने मेरी Lutkins को ढूंढने में बहुत मदद की थी। लेकिन अभी उसके और होश उड़ना बाकी थे। जब नरेटर के पार्टनर ने बोला कि ये बिल नहीं बल्कि खुद Oliver Lutkins है। Lutkins और उसकी माँ नरेटर को देखकर हंस रहे थे और बेचारा नरेटर यही बोल रहा था।
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो। नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।
तो उम्मीद है दोस्तों आपको इस वीडियो का एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.